हेलो फ्रेंट्स दिस इस एस्पीसिंग एंड वेल्कम तो इस्माटर एवरी देग एकॉर्डिंग टू लखनव यूझिवर्सिटी बिएट फर्स सेमेस्टर में कुछ इस्टुएंट्स के पास पेपर है फोर्थ सिक्छा में नवाचार और कुछ इस्टुएंट्स के पास है वेल्यू एंड पीस एजुकेशन तो आज हम पहले बात कर लेते हैं जो सिक्छा में नवाचार है इनोवेशन इन एजुकेशन इसके टॉप टैन लॉंग कोशन में आपको प्रोवेट करा रहा हूँ अगर आप इन दस कोशन को कंप्लीट कर लेते हैं तो डेफिनेटली पे कोशन को मत पढ़िएगा जो मैं बता हूँ उसको भी सुनिएगा नवाचार की अवधार्णा मैं बार बार बताता हूँ अगर अवधार्णा कोशन में आ जाए तो उसमें आप अर्थ और परिभासा भी लिखना है आपको ठीक है नवाचार की अवधार्णा को इस्पस्ट करना है second one is second one is समाचेक परिवर्तन का आर्थ और परिभाषा समाची क्या है इसका आर्थ लिखेंगे परिभाषाएं भी लिखेंगे और अगर रर्थपरिभास पूश रहा है तो पहले चारचे लाइने अवधारना लिख दिजे इससे इंप्रेशन अच्छा पड़ता है और लॉंग कोर्शन है तो उसके लिए आपको थोड़ा आसानी हो जाती आगे कवर करने में ठीक है तथा इसकी विशेषताएं भी आपको बतानी है अगर अवधार्णा पूछ ले तो अर्थ प्रिभासाएं भी लिखनी है और खाली अर्थ प्रिभासा पूछे तो चारचे में पढ़ा भी चुका हूं अभी रिसेंटली वीडियो डाला था तो उसको आप देख लीजेगा समावेसी सिख्षा का क्या अर्थ है अर्थ पूछ रहा है समावेसी का सिख्षा में नवाचारों के महत्तों को इश्पष्ट कीजिए यह सारे कोर्शन दस कोर्शन है सारे क शहकारी अधिगम को परिभाशित कीजिए शहकारी अधिगम क्या होता है इसका अर्थ परिभाशा जो कुछ आप लिख सकते हैं उसको लिखना है शहकारी अधिगम की विशेष्टाएं क्या है शहकारी अधिगम का महत्तों क्या है इस पर आपको प्रकास डालना है प्रकार सिक्षा में नवाचार इस कारेकर्म के माध्यम से किया जाता है बढ़ते हैं नेक्स्ट कोर्शन की तरफ सैवंध वन कोर्शन कहता है सिच्छक इस्थापना क्या है अगर इस्थापना क्या है तो इसमें जितना आपको आता है अर्थ परिभाशा अवधारना लिख द जीवन को उसल सिख्षा की आवशक्ता और उद्देश्यों का उले कीजिए जो जीवन को उसल सिख्षा है इसके बारे में आपको इसकी आवशक्ता बतानी है प्लस इसके क्या उद्देश्यों यह बताना है नाइन्थ वन कोशन कहता है सिख्षा में नवाचार में CASE यानि की C A S E case की क्या भूमिका है तो यह case आप पढ़ करके जाएंगे बेहत्रिन तरीके से आज का लास्ट कोर्शन आपका टैंथ वन पर्यावरण सिच्छा की आवे सकता एवं महत्यों का वर्ण कीजिए पर्यावरण है जाहिर सी बात डिफरेंटली आपका आएगा ही आएगा ठीक है तो यह मेरा दूसरा यूट्यूब जैनल है आप मुझे यह फालो कर सकते हैं लि